जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको पुरुषोत्तम मास महात्म्य के 11वें अध्याय की कथा को सुनाने जा रहे हैं। पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि वे ब्राह्मण पुत्री महर्षि दुर्वासा जी से बात करते हुए बारंबार पुरुषोत्तम मास का निरादर करने लगी। तो उस समय महर्षि दुर्वासा जी ने उसे शाप तो नहीं दिया, लेकिन ये बता दिया था कि भविष्य में तुम्हें इसका दंड भोगना पड़ेगा। तो उसके बाद वो ब्राह्मण पुत्री भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए पार्वती पति भगवान शंकर जी की आराधना करने लगी। अब उससे आगे की कथा। देवऋषि नारद जी श्री नारायण भगवान जी से कहने लगे हैं कि हे प्रभु, उस कन्या ने बड़ी कठोर तपस्या प्रारंभ कर दी, जिसे मुनि लोग भी करने में कठिनता का अनुभव करते हैं। इसके बाद श्री नारायण भगवान जी कहने लगे हैं कि उस कल्याणी ने बड़ी कठिनाई से होने वाला तप प्रारंभ किया है तथा पंचमुखी शांत शिव का ध्यान करने लगी। गर्मी में प्रचंड धूप में अग्नि के बीच में बैठकर और हेमंत तथा शीत ऋतु में ठंडे जल में बैठकर वह तपस्या करती थी। उसका मुख जल में कमल के समान तथा सिर के बाल फैलकर शेवार मंजरी से घिरे हुए जल में शोभायमान लगते थे। वह बाला वर्षा ऋतु में खुले मैदान में वर्षा के जल को अपने शरीर पर लेती थी। भोजन के स्थान पर दोनों समय वह कोमलांगी केवल धुआं पीकर रह जाती थी। देवता जिसे कठिन समझते और ऋषिगण जिसकी प्रशंसा करते थे, ऐसे तप क्रम में उसे 9000 वर्ष बीत गए। तब पार्वती पति भगवान शिव उसकी तपस्या से बहुत प्रसन्न हुए हैं और उसे वहां आकर दर्शन दिए हैं। भगवान शिव जी के दर्शन करके वह बाला शीघ्र ही खड़ी हो गई। तपस्या तथा प्रसन्नता के कारण कृश देह भी हष्ट-पुष्ट दिखने लगी। उस बाला ने सिर झुकाकर भगवान शिवजी को प्रणाम किया है। संसार पूज्य भगवान शिव का मानसिक पूजन किया तथा भक्ति पूर्वक इस प्रकार स्तुति करने लगी है कि हे पार्वती नाथ, आपको बारंबार नमस्कार है। हे प्रभु, जो आपकी शरण में आश्रय लेता है वह घोर संसार में डूबा हुआ भी तथा वह प्रत्येक अंग से तापित और पीड़ित भी हो और काल रूपी सर्प की भयानक दृष्टाओं के द्वारा पीड़ित भी हो, तब भी शरीर दुख से छूट जाता है। हे प्रभु, आपको बारंबार नमस्कार है। इस प्रकार मन और वाणी से उस तपस्विनी ने महादेव जी की प्रार्थना की है, बारंबार प्रभु की स्तुति करने लगी है। आज उसकी प्रार्थना को सुनकर तथा उग्र तप से प्रसन्न हुए भगवान शिवजी कहने लगे हैं कि हे भद्रे, हे तपस्विनी, तुम दुखी मत हो। जो भी तुम्हारी मनोकामना हो वह हमसे मांग लो।
जो भी तुम्हारी मनोकामना होगी उसे हम अवश्य पूर्ण करेंगे। इतनी कथा सुनाकर भगवान श्री कृष्ण जी अर्जुन से कहने लगे हैं कि इस तरह से भगवान सदाशिव के श्रीमुख से ऐसे वचन सुनकर वो आनंद में मग्न हो गई है और उस समय वह भगवान श्री शिव शंकर भोलेनाथ जी से कहने लगी है कि हे दीनानाथ, आप अगर प्रसन्न हैं तो मुझे पति दें, मुझे पति मिले, मुझे पति दीजिए, मुझे पति की कामना है, पति दीजिए। तब उस बाला से भगवान शिव ने ये कहा है कि हे मुनि कन्या, तुमने मेरे सामने अपने मुख से 5 बार पति शब्द कहा है, इसलिए तेरे 5 पति होंगे और वे शूरवीर, धर्मों के ज्ञाता, साधु और सन्यासियों के समान रहने वाले, सत्यवादी, पराक्रमी, यज्ञकर्ता, गुणों के कारण प्रसिद्ध, इंद्रियों को वश में रखने वाले राजा होंगे। इतनी कथा सुनाकर भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे हैं कि श्री शिव जी का यह अप्रिय वचन सुनकर वह बाला झुककर कातर स्वर में बोली कि हे सदाशिव, हे गिरिजाकांत, संसार में इस प्रकार मेरा उपहास ना करवाइए, क्योंकि प्रत्येक स्त्री का एक ही पति होता है। 5 पतियों वाली एक स्त्री कहीं ना तो देखी है और ना ही सुनी है। हे कृपा निधान, आपके सामने इस प्रकार कहना योग्य तो नहीं है, इससे क्षमा चाहती हूँ। हे प्रभु, मैं आपकी शरण में हूँ। इसे सुनकर भगवान शिव शंकर जी महाराज कहने लगे हैं कि हे भीरू, तुम किसी तरह का डर मत करो, कोई चिंता मत करो। आगे के जन्म में तपस्या के बल से तू गर्भ द्वारा उत्पन्न नहीं होगी, उसी जन्म में तुझे ये 5 पति प्राप्त होंगे। उन पतियों के साथ अनेक सुख भोग कर तू परम पद को प्राप्त होगी। भगवान शिव शंकर जी महाराज आगे कहने लगे हैं कि हे पुत्री, पुरुषोत्तम मास भगवान को प्यारा मास है, तूने उसका नियम पालन नहीं किया। त्रिलोकीनाथ भगवान श्री कृष्ण जी ने पुरुषोत्तम मास को अपना ऐश्वर्य प्रदान करके इसे बहुत महत्वपूर्ण बनाया है। पुरुषोत्तम मास साक्षात श्री कृष्ण भगवान का स्वरूप है। ब्रह्मा आदि देवता, देवर्षि नारद तथा मैं स्वयं जिसकी आज्ञा पालन करते हैं, उनकी आज्ञा भला कौन टाल सकता है। हे मूढ़े, तूने संसार पूज्य इस मास का व्रत पालन नहीं किया। हे ब्राह्मण पुत्री, इसी कारण तेरे 5 पति होंगे। इस प्रकार कहते हुए भगवान शिव तो अंतर्ध्यान हो गए और वह बाला झुंड से बिछुड़ी हिरनी के समान चकित खड़ी रह गई है। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। इस कथा में द्रौपदी के 5 पति होने की कथा का पता चलता है कि किस कारण से द्रौपदी के 5 पति हुए थे।
उस ब्राह्मण की कन्या ने पुरुषोत्तम मास का निरादर किया, जिसके फलस्वरूप उसको ये दंड मिला है। वैसे एक पतिव्रता स्त्री का एक ही पति होता है, किंतु उस ब्राह्मण कन्या ने भगवान शिव की भक्ति करते हुए भगवान शिव से वरदान में पति शब्द का 5 बार प्रयोग किया है। भगवान शिव से वरदान मांगते हुए पति शब्द का 5 बार प्रयोग करने से भगवान शिव ने उसे कहा है कि अगले जन्म में तुझे 5 पति प्राप्त होंगे। तो इस तरह से मनुष्य जो कोई कर्म करता है उसका फल उसको प्राप्त होता है। पुरुषोत्तम मास का निरादर उसने किया तो उसका फल उसको इस तरह से मिला है। इस कारण पुरुषोत्तम मास का निरादर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। पुरुषोत्तम मास को भगवान श्री कृष्ण जी ने स्वयं अपनाया है, उसे अपना बनाया है। तो भगवान को अति प्रिय इस मास में अधिक से अधिक भगवान की भक्ति करके भगवान श्री राधा कृष्ण जी को, त्रिलोकीनाथ भगवान श्री कृष्ण जी को प्रसन्न करना चाहिए। अगर भगवान प्रसन्न हो गए तो समझ लेना कि हमारा इसी जन्म में उद्धार हो जाएगा। तो आज की इस परम सुंदर कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की पुरुषोत्तम मास की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रही। महालक्ष्मी माँ का सदा के लिए आपके घर में वास हो। भक्ति महारानी सदा आपके घर में विराजमान रही। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय पुरुषोत्तम मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।